जहां टूट गया औरंगजेब का गुरूर, जीत गया गुरु का अभिमान..जहां धर्म की रक्षा के लिए गुरु तेगबहादुर ने दी थी शहादत, जहां सिखों के नौवें गुरु ने दिया था जीवन का बलिदान। दिल्ली के उस पावन गुरुद्वारे को शत शत प्रणाम। जी हाँ, गुरुद्वारा शीश गंज साहिब दिल्ली के नौ ऐतिहासिक गुरुद्वारों में से एक है। यह पहली बार सत्रह सौ तिरासी में बघेल सिंह द्वारा नवें सिख गुरु तेगबहादुर की शहादत स्थल की याद में बनाया था। उस समय यह एक छोटा सा गुरुद्वारा था और संभवतः अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह या भारतीय विभाजन के बाद इसका विस्तार किया गया। हम बात कर रहे हैं दिल्ली की सबसे पुरानी मार्केट चांदनी चौक में स्थित गुरुद्वारा सीस गंज साहिब की। यहाँ की अरदास का अंदाज आपका मन मोह लेगा। शब्द कीर्तन का सुर आपको साहिब गुरु तेगबहादुर जी के नज़दीक होने का एहसास कराएगा। हजारों लोग यहाँ रोजाना दर्शन के लिए आते हैं और मत्था टेकते हैं, अपनी मुरादें पूरी करने के लिए अरदास लगाते हैं। मन में अधूरी इच्छाओं को पूरा करने के लिए साहिब से अरदास करते हैं। मुगलों की विरासत लाल किले से सामने बना गुरुद्वारा शीश गंज बुराई की हार और सच्चाई की जीत यानी विजय का एक आदर्श स्थल है। गुरुद्वारा शीश गंज साहिब दिल्ली में मौजूद नौ ऐतिहासिक गुरुद्वारों में से एक है। सत्रह सौ तिरासी में बघेल सिंह ने नवें सिख गुरु गुरु तेगबहादुर की शहादत के परिप्रेक्ष्य में इसका निर्माण किया था। ग्यारह मार्च सत्रह सौ तिरासी में सिख मिलिट्री के लीडर बघेल सिंह ने अपनी सेना के साथ दिल्ली आए थे। वहाँ उन्होंने दीवाने आम पर कब्जा कर लिया। इसके बाद मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय ने सिखों के ऐतिहासिक स्थान पर गुरुद्वारा बनाने की बात स्वीकार कर ली थी, मान ली थी और उन्हें गुरुद्वारा बनाने के लिए रकम भी दी थी। आठ महीने के समय के बाद सत्रह सौ तिरासी में शीश गंज गुरुद्वारा बना।
इसके बाद कई बार इसको लेकर मुस्लिम और सिखों में इस बात का झगड़ा रहा कि इस स्थान पर किसका अधिकार है, लेकिन ब्रिटिश राज ने सिखों के पक्ष में निर्णय दिया। गुरुद्वारा शीशगंज 1930 में पुनर्व्यवस्थित हुआ। बलिदान की इस धरती पर गुरु तेग बहादुर के रक्त से लिखा गया है इतिहास, देश का इतिहास।